इलेक्ट्रॉनिक्स वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं electronics Verma. तो दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो है कि फ्री डीटीएच की जो हमारी एसएमपीएस सप्लाई होती है तो उसके अंदर कौन सी सप्लाई अच्छी होती है। एक होती है हमारी China की सप्लाई और एक होती है हमारी Indian सप्लाई। तो देखिए दोस्तों, पहले मैं इनके अंदर देखिए आपको डिफरेंस दिखाता हूँ क्या क्या मिलेगा आपको। तो देखिए दोनों सप्लाई मैंने यहाँ रख लिया। अब देखिए मैं आपको इसमें दिखाता हूँ क्या क्या आपको इसमें डिफरेंस मिलेगा, तो आप अपने हिसाब से ही इसको चुन सकते हैं कि कौन सी आपको सप्लाई लगानी है। तो देखिए China की सप्लाई के अंदर आपको कोई भी वारंटी नहीं मिलती, Indian सप्लाई के अंदर आपको वारंटी मिलती है। और इसके अंदर देखिए, इसके अंदर आपको Indian सप्लाई के अंदर जो है आपको प्रोटेक्शन मिल जाती है। यहाँ पर 3.3 वोल्ट पे एक जीनर डायोड लगाया हुआ होता है, जबकि China की सप्लाई में कोई भी जीनर डायोड नहीं होता, तो इसमें कार्ड उड़ने की संभावना जो है वो ज़्यादा होती है। इसके अंदर देखिए 3.3 वोल्ट के अंदर जो है 4007 डायोड का यूज करा जाता है, लेकिन इसके अंदर जो है आपका 107 डायोड का यूज करा जाता है। 107, 207 और एक होता है हमारा छोटा इक्यावन जीरो एक का, इन डायोडों को ज़्यादातर यूज करा जाता है। और इसके अंदर जो है देखिए यहाँ पर कैपेसिटर भी बड़ा लगाया जाता है, लेकिन इसके अंदर आपको ज़्यादातर जो है सारे जो हैं 10 वोल्ट के कैपेसिटर मिलेंगे, लेकिन Indian सप्लाई के अंदर जो है आपको देखिए 25 वोल्ट, यहाँ पर भी आपको ये देखिए 50 वोल्ट और ये देखिए 10 वोल्ट, मतलब कि 3.3 वोल्ट पे भी यहाँ पर 10 वोल्ट तक का आपको कैपेसिटर मिलेगा। तो इसके अंदर देखिए Indian सप्लाई के अंदर आपको प्रोटेक्शन थोड़ी ज़्यादा मिल जाती है। 12 वोल्ट के लिए यहाँ एक कनेक्टर दिया होता है, जो हम अलग से कोई स्पीकर बजाना चाहते हैं तो बासठ तिरासी का बोर्ड लगा के यहाँ पर 12 वोल्ट दे सकते हैं, और यहाँ पर भी हमें China के अंदर मिल जाता है ये चीज़। और बाकी सब कुछ इसके अंदर देखिए सेम होता है। हमारा जो एसी सेक्शन है वो भी सेम है, और जो हमारा ये ट्रांसफार्मर लगा हुआ होता है इसके अंदर वो भी सेम ही होता है। तो देखिए ये जो इसमें लाइनिंग बनी होती है, ये China के अंदर देखिए लाइनिंग दी गई है, तो ये हमारा जो है डीसी हाई वोल्टेज का सेक्शन होता है। यहाँ से एसी जाती है, फिर हमारे जीनर डायोड से होके जो हमारे डायोड होते हैं डायोड से होके फिर डीसी कन्वर्ट होके, तो यहाँ पर डीसी सप्लाई कन्वर्ट होके फिर यहाँ पर हमारा, फिर हमारी यहाँ पर लो वाली वोल्टेज आ जाती है, जो हमारी three point three volt, पाँच वोल्ट, चौबीस वोल्ट, बारह वोल्ट, इस तरीके से हमें सप्लाई मिल जाती है। तो देखिए इसके अंदर और मैं कुछ रिपेयरिंग का भी आपको बता देता हूँ। इसके अंदर ज़्यादातर देखिए China की जो सप्लाई है उसके अंदर फॉल्ट आता है, या तो आपका फ्यूज़ ख़राब होगा या ये आपकी जो कोयल ख़राब हो जाती है, और ये डायोड भी कभी-कभी ख़राब हो जाते हैं। इनमें से ज़्यादातर सारे डायोड ख़राब नहीं होते, एक या दो ही डायोड शॉर्ट हो जाता है, और शॉर्ट होने के कारण जो है हमारी सप्लाई डेड हो जाती है। एक इसमें आईसी की प्रॉब्लम ज़्यादा आती है, आईसी ये फट जाती है।
और एक सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है इसके अंदर कि 3.3 वोल्ट के जो हमारे डाइबोर्ड हैं, 3.3 वोल्ट के जो डाइबोर्ड होते हैं हमारे, वो ज़्यादातर हमारे ख़राब निकलते हैं। और एक इसका जो कैपेसिटर है ये 10 वोल्ट का है। ये ज़्यादातर जब आपकी एक डेढ़ साल पुरानी सप्लाई हो जाती है तो ये कैपेसिटर जो है आपके फूल जाते हैं। इनको अगर आप चेंज कर देंगे फिर भी आपकी प्रॉब्लम जो है सोल्व हो जाएगी। और Indian सप्लाई के अंदर जो ज़्यादातर जो प्रॉब्लम निकलती है दोस्तों, वो निकलती है सिर्फ कैपेसिटर की। या तो कैपेसिटर की प्रॉब्लम निकलेगी या सीधी आपकी एसी सेक्शन के अंदर प्रॉब्लम मिलेगी। और दोस्तों फिर कभी अगर मेरे पास कोई ख़राब सप्लाई आती है तो मैं रिपेयरिंग करके भी आपको दिखाऊंगा। अभी की जो मेरी जानकारी थी कि यही मेरे हिसाब से कौन सी सप्लाई बेस्ट है, तो मेरे हिसाब से दोस्तों आपकी Indian सप्लाई सबसे बेस्ट है, क्योंकि इसके अंदर आपको इस प्रोटेक्शन भी मिल जाती है जीना डाइबोर्ड की। इससे क्या होगा दोस्तों कि अगर कभी भी आपकी सप्लाई ख़राब होती है तो आपका जो है कार्ड, जो हमारा ये किट होती है ये वाली, तो ये हमारी बची रहेगी, हमारी सिर्फ सप्लाई ख़राब होगी। और इसके अंदर क्या है, China की सप्लाई के अंदर कोई प्रोटेक्शन नहीं होता, इससे हमारा सप्लाई भी ख़राब होगी और हमारा कार्ड भी ख़राब होगा। तो मैं यही कहना चाहता हूँ दोस्तों, अगर आप कभी भी यूज़ करते हैं तो आप Indian सप्लाई का यूज़ करें। China की सप्लाई वैसे अच्छी होती है, इसको भी मैं ख़राब नहीं बताऊंगा क्योंकि ये भी एकदम सही है, लेकिन इसके अंदर प्रोटेक्शन हमें बहुत कम मिलती है दोस्तों। और दूसरी ये मार्केट में थोड़ा सस्ता भी मिलता है, ये वाली थोड़ी सप्लाई हमें दस रुपये महंगी मिलती है। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो मेरी जानकारी तो आपको वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी वीडियो लाता रहूँगा।